हेलो दोस्तों, स्वागत है यार एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं ICC Cricket World Cup 2023 के इकतालीसवें मैच की Prediction के बारे में, जो भारतीय समय अनुसार दोपहर में दो बजे से स्टार्ट होगा। दोस्तों यह मैच न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच में 9 नवंबर 2023 को बेंगलोर स्टेडियम में खेला जाएगा। इस वीडियो में हम stadium, pitch report, weather, head to head और खिलाड़ियों के प्रदर्शन से इन दोनों टीमों का कंपैरिजन करेंगे। साथ ही में दोस्तों मैं मेरी पर्सनल Prediction भी आपको बताऊंगा और फैंटेसी टीम की भी बात हम करेंगे। दोस्तों देखो यार, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप ठोस की Prediction जानना चाहते हो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। और देखो ज्वाइन कर रहे हो तो ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन करना, क्योंकि यार हमारे नाम से काफ़ी फेक अकाउंट भी है। और दोस्तों यूट्यूब चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीमों के बारे में। तो पहले बात करते हैं न्यूजीलैंड के बारे में। अपना लास्ट मैच हार करा रहे हैं पाँच विकेट से और इनकी possible playing eleven team Devon Conway, Rachin Ravindra, Kane Williamson, Tom Latham, Daryl Mitchell इनके बैट्समैन है, ग्लेन फिलिप्स, मार्क चैपमैन इनके ऑलराउंडर प्लेयर्स है, Mitchell Santner, Ishan Sodhi, Trent Boult, Tim Southee के बॉलर है जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। देखो यार अगर बात करें इनके लास्ट मैच परफॉर्मेंस के बारे में, रचिन रविंद्रा ने बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, 108 रन बनाए थे। साथ में यार केन विलियमसन ने भी पिचानवे रन की पारी खेली थी। और दोस्तों देखो यार ये 400 रन का टारगेट करके भी डकवर्थ लुइस नियम से हार करा रहे हैं 21 रन से पाकिस्तान से। अब बात करते हैं दोस्तों इनके अपोनेंट टीम श्रीलंका के बारे में। दोस्तों अपना लास्ट मैच हार करा रहे हैं तीन विकेट से बांग्लादेश से और दोस्तों उस मैच में काफी बवाल हुआ था। और दोस्तों अगर बात करें इनके पॉसिबल प्लेइंग इलेवन टीम के बारे में तो पथुम निशंका, कुशल परेरा, कुशल मेंडिस, सदरा समर विक्रमा, चरित असलंका इनके बैट्समैन है, एंजेलो मैथ्यूज, धनंजय डी सिल्वा इनके ऑलराउंडर प्लेयर्स है, महेश तीक्षणा, दुष्मंथा चमीरा, कासुन रजिता, दिलशान मधुशंका इनके बॉलर है जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। अगर बात करें इनके लास्ट मैच परफॉर्मेंस के बारे में, देखो यार लास्ट मैच में चरित असलंका ने बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, शतक लगाया था और दोस्तों बढ़िया बल्लेबाजी की थी। साथ में यार दिलशान मधुशंका ने भी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, तीन विकेट निकाले थे। दोस्तों अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में टोटल ओवरऑल पैंसठ मैच खेले गए हैं, जिनमें से न्यूजीलैंड ने इकतीस मैच जीते हैं, जबकि यार श्रीलंका ने बाईस मैचों में जीत दर्ज किया। देखो यार न्यूजीलैंड का तीन सौ इकहत्तर रन का हाईएस्ट स्कोर है श्रीलंका के खिलाफ, जबकि यार श्रीलंका का तीन सौ छब्बीस रन का हाईएस्ट स्कोर है न्यूजीलैंड के खिलाफ। और दोस्तों न्यूजीलैंड का तिहत्तर रन का लोएस्ट स्कोर है श्रीलंका के खिलाफ, जबकि यार श्रीलंका का बहत्तर रन का लोएस्ट स्कोर है न्यूजीलैंड के खिलाफ। और दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में बारह मैच टाई भी हुए हैं। साथ ही में दोस्तों न्यूजीलैंड अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से एक मैच में जीत करा रहे हैं और चार मैचों में कंटिन्यू हार करा रहे हैं। श्रीलंका अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से दो मैचों में जीत करा रहे हैं और तीन मैचों में हार करा रहे हैं। साथ ही में दोस्तों श्रीलंका अपने खेले गए लास्ट दस मैचों में से चार मैच जीत कर आ रहे हैं और न्यूजीलैंड अपने खेले गए लास्ट दस मैचों में से ये दोस्तों छह मैच जीत कर आ रहे हैं। साथ ही में दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए लास्ट पांच मैचों में से न्यूजीलैंड ने तीन मैच जीते हैं, जबकि यार श्रीलंका ने दो मैचों में जीत दर्ज किया है। देखो यार यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अब बात करते हैं दोस्तों स्टेडियम के बारे में। दोस्तों यह match M Chinnaswamy stadium Bangalore में खेला जाएगा और आपको अच्छे से पता है कि बाउंड्री लेंथ बहुत छोटी है। पिछला मैच न्यूजीलैंड का यहाँ पर ही खेला गया था, जिसमें दोस्तों न्यूजीलैंड ने चार सौ का टारगेट यहाँ पर कर दिया था।
बात करें दोस्तों यहाँ की बाउंड्री लेग साइड की, तो दोस्तों यहाँ पर लेग साइड के बल्लेबाजों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है। साथ ही में दोस्तों यहाँ का वेदर बिल्कुल क्लियर रहेगा, यहाँ पर बरसात की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि दोस्तों न्यूजीलैंड का यहाँ पर लक बहुत ज़्यादा खराब है, क्योंकि न्यूजीलैंड ने अभी तक यहाँ पर पाँच मैच खेले हैं, जिनमें दोस्तों इनको एक भी मैच में जीत नहीं मिली अभी तक। साथ ही में दोस्तों श्रीलंका ने अभी तक इसी स्टेडियम में एक मैच खेला है, उसमें दोस्तों इनको जीत मिली थी। और दोस्तों यहाँ पर हाईएस्ट चेस तीन सौ उनतीस रन का हुआ है, जबकि यार लोएस्ट डिफेंड यहाँ पर दो सौ उन्नीस रन का हो चुका है। और दोस्तों देखो यार यहाँ पर फास्ट बॉलरों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है। यहाँ पर फास्ट बॉलरों को अड़सठ परसेंट विकेट देखने को मिलते हैं, जबकि यार स्पिनर बॉलरों को यहाँ पर बत्तीस परसेंट विकेट देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम का एवरेज स्कोर दो सौ चौरासी रन का है, जबकि यार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम का यहाँ पर एवरेज स्कोर दो सौ चौवालीस रन का है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर अभी तक टोटल ओवरऑल छब्बीस मैच खेले गए, जिनमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ग्यारह मैच जीते हैं, जबकि यार बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर चौदह मैच जीते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक मैच टाई भी हुआ है, यहाँ का एवरेज स्कोर दो सौ इकहत्तर रन का है और यहाँ का हाईएस्ट स्कोर चार सौ एक रन पर छह विकेट का है, जो कि न्यूजीलैंड का ही है। और यहाँ का लोएस्ट स्कोर एक सौ छप्पन रन पर दस विकेट का है। दोस्तों यहाँ का स्कोर पैटर्न है दो सौ के नीचे तीन बार, दो सौ से दो सौ उनचास के बीच में यहाँ पर चार बार स्कोर बना है, जबकि यार दो सौ पचासी दो सौ निन्यानवे के बीच में भी यहाँ पर नौ बार स्कोर बना है। और दोस्तों यहाँ पर तीन सौ प्लस दस बार स्कोर जा चुका है। साथ ही में दोस्तों देखो यार यहाँ पर बल्लेबाजों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है, फास्ट बॉलरों को भी विकेट मिलते हैं। और दोस्तों बैटिंग फेवर पिच है, हाई स्कोरिंग मैच बनने के चांसेस है, वेदर बिल्कुल क्लियर रहेगा। बात करते हैं दोस्तों फैंटेसी टीम के बारे में, वो आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर दूंगा। बात करें यार देखो Match Prediction के बारे में, दोस्तों आपको पता है यार दोनों ही टीमों का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है। हालांकि दोस्तों न्यूजीलैंड ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है, यार श्रीलंका तो ऑलरेडी बाहर हो चुकी है। लेकिन दोस्तों अब बात करें अगर गूगल की Prediction के बारे में, तो देखो यार गूगल की Prediction के अनुसार बावन परसेंट इस मैच को न्यूजीलैंड जीत सकते हैं, जबकि यार अड़तालीस परसेंट इस मैच को श्रीलंका जीत सकते हैं। लेकिन यार अगर बात की जाए मेरी पर्सनल Prediction के बारे में, तो दोस्तों मेरी पर्सनल Prediction के अनुसार इस मैच को न्यूजीलैंड ही जीत सकते हैं। आप आपकी पर्सनल Prediction मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और दोस्तों आपको पता ही यार क्रिकेट एक अनिश्चितता का खेल है, यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो किसी चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। साथ में यार अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों देखो यार वीडियो चलेगी ना तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपसे मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।